दोस्तों, आज के इस वीडियो में हम लोग RRB NTPC के 30 दिसंबर 2020 को पहली और दूसरी शिफ्ट में जितने भी क्वेश्चंस आपसे पूछे गए हैं उसको एक सिंगल PDF में कन्वर्ट करके एक सिंगल वीडियो में आपके लिए लेकर आया हूं। ये सारे क्वेश्चन एग्जाम में पूछे गए हैं और अगर आप इसी तरीके से क्वेश्चंस को करते रहेंगे तो जिस दिन आपका एग्जाम होगा आपको इसका फ़ायदा भी मिलेगा, क्योंकि बहुत सारे क्वेश्चन हो सकता है रिपीट भी हो जाए। तो यहाँ पर दोस्तों शुरू करते हैं कौन-कौन से क्वेश्चन। जैसे कि पहला प्रश्न पूछा गया है, how many bytes in one kilo byte. तो वन किलो बाइट में कितने बाइट्स होते हैं? तो आंसर हो जाएगा वन जीरो टू फोर, एक हज़ार चौबीस बाइट होते हैं। डब्ल्यू एच ओ का मुख्यालय कहाँ पर स्थित है? तो ये जेनेवा स्विट्जरलैंड में स्थित है। अब आपको क्या करना है कि जितने भी इंटरनेशनल ऑर्गेनाइजेशन और उनके हेडक्वार्टर वाला टॉपिक है उसको जाकर जल्दी से रिवाइज कर लो, क्योंकि उस टॉपिक से क्वेश्चन आपके पूछे जा रहे हैं। तो इस वीडियो का सबसे बड़ा फायदा ये होगा कि आपको टॉपिक पता चल जाएगा। जैसा कि ये देखो हेडक्वार्टर वाला क्वेश्चन पूछा गया है, तो इसका मतलब है इंटरनेशनल ऑर्गेनाइजेशन के हेडक्वार्टर वाला टॉपिक एग्जाम में पूछा जा रहा है। फिर उसके बाद में है कि इस समय जो फाइनेंस कमीशन है उसका चेयरमैन कौन है? तो आंसर हो जाएगा एन के सिंह। इस समय जो फाइनेंस कमीशन है वो पंद्रहवां फाइनेंस कमीशन है और उसके चेयरमैन का नाम है एन के सिंह। यानी कि आप जितने भी संवैधानिक पद होते हैं, जैसे नीति आयोग का चेयरमैन कौन है, इलेक्शन कमीशन का हेड कौन है, तो ये सारे जितने भी नाम होते हैं उन सबको रिवीजन करना शुरू कर दो। ये मैं आपको टॉपिक बताते हुए चल रहा हूँ, विश्वास मानिए इस टाइप से अगर आप पढ़ेंगे तो आपका एक भी क्वेश्चन गलत नहीं होगा। और अगर आप ऐसे टॉपिक के PDF फ्री में चाहते हैं तो आपको मेरे टेलीग्राम चैनल पर मिलेंगे जिसका नाम है Target Study IQ. फिर है कि भारत का उनतीसवां राज्य कौन सा बना था? तो तेलंगाना, आप सभी को पता होगा तेलंगाना जो है ये उनतीसवां राज्य बना था। अच्छा, ये कौन से राज्य से अलग होकर उनतीसवां राज्य बना था? जल्दी से बताएंगे कौन से राज्य से अलग होकर बना था। लखोटा लेक, लखोटा लेक कहाँ पर स्थित है? तो ये गुजरात में स्थित है। आप जितने भी लेक हैं इंडिया में उसका टॉपिक जो है वो रिवीजन कर लीजिए, ठीक है। इसके बाद में है कि what is the track ball in computer. एक कंप्यूटर में ट्रैक बॉल होती है, ये क्या होती है? तो ये जो ट्रैक बॉल होती है ये एक तरीके से पॉइंटिंग डिवाइस है। पॉइंटिंग डिवाइस, देखो माउस का हम लोग इस्तेमाल करते हैं, उसमें एक ट्रैक बॉल होती है, तो माउस में जो ट्रैक बॉल होती है उसको पॉइंट करने के लिए यूज़ करते हैं। स्क्रीन में जो एरो होता है वो कहाँ जाएगा वो ट्रैक बॉल के डायरेक्शन पर डिपेंड करता है। तो ये एक तरीके से पॉइंटिंग इनपुट डिवाइस है।
क्वेश्चन है कि बिग बैंग थ्योरी का जो कॉन्सेप्ट है वो किसने दिया था? आंसर हो जाएगा जॉर्ज लेमेत्रे के द्वारा दिया गया था। फिर एक इंटरनेशनल, देखो फिर से एक इंटरनेशनल ऑर्गेनाइजेशन का हेडक्वार्टर पूछा गया है, ये दूसरे शिफ्ट का क्वेश्चन है। तो इसका हेडक्वार्टर है काठमांडू नेपाल में। तो जल्दी से ये जो इंटरनेशनल हेडक्वार्टर वाला टॉपिक है इसको रिवीजन कर लीजिए। फिर एक क्वेश्चन है कि which rail bridge connect Assam and Arunachal Pradesh. तो पानी के ऊपर बना हुआ एक ब्रिज है जिसका नाम है बोगी बील ब्रिज, जो कि असम को अरुणाचल प्रदेश से कनेक्ट करता है। फिर देखो एक और क्वेश्चन हेडक्वार्टर से पूछा गया है, यानी कि हेडक्वार्टर वाला टॉपिक सबसे ज़्यादा इंपॉर्टेंट है, डेफिनेटली एक क्वेश्चन पूछा जा रहा है। Where is the headquarter of OECD? तो ये हो जाएगा पेरिस, फ्रांस में इसका हेडक्वार्टर है OECD का। फिर उसके बाद में स्टेडियम से रिलेटेड क्वेश्चन पूछा जा रहा है कि मेजर ध्यानचंद्र स्टेडियम कहाँ पर है? तो ये नई दिल्ली में स्थित है। Who is the governor of Telangana? Telangana का गवर्नर कौन है? तो तमिलिसई सौंदरराजन जो है ये तेलंगाना की गवर्नर है, एग्जाम में पूछा गया क्वेश्चन है। फिर है कि जो हमारा जॉ होता है, जबड़ा होता है, उसका जो अपर पार्ट और लोअर पार्ट, इसका नाम पूछा गया था। तो लोअर पार्ट जो जा का होता है उसको बोलते हैं मैंडिबल, और जो ऊपर वाला पार्ट होता है उसको बोलते हैं मैक्सिला। ये दोनों आपको समझ के हुए चलना है। एशियन डेवलपमेंट बैंक जो है ये कब बनाई गई थी? उन्नीस सौ छियासठ में एशियन डेवलपमेंट बैंक को बनाया गया था। फिर है कि श्रीनगर को लेह से जोड़ने वाले पास का क्या नाम है? तो इस पास का नाम है बनीहाल पास। क्या नाम है? बनीहाल पास, जो कि श्रीनगर को लेह से जोड़ने का काम करता है। गोवा के सीएम का नाम, जितने भी राज्य हैं उन सभी के, देखो गोवा के सीएम का नाम है प्रमोद सावंत। आपको एक टॉपिक बताता हूँ, जितने भी राज्य हैं सभी के सीएम और गवर्नर, ये एग्जाम में डेफिनेटली पूछे जाने वाला टॉपिक है। सीएम और गवर्नर, ये दोनों चीज़ें आपको याद करनी हैं। एक पुस्तक है जिसका नाम है द रिपब्लिक, इसके राइटर का नाम पूछा गया तो इसके राइटर का नाम है प्लेटो। बहुत ही फेमस बुक है द रिपब्लिक, इसके राइटर का नाम है प्लेटो। ये आपसे एग्जाम में पूछा गया था। दोस्तों जो लोग हमारे टेलीग्राम चैनल को ज्वाइन नहीं कर पा रहे हैं उनको बता दें, आपको टेलीग्राम पर सर्च करना है at the rate of Target Study IQ, बिना स्पेस दिए, Target Study IQ, वहाँ पर आपको मेरा चैनल मिलेगा जिस पर आप कर, ज्वाइन करके PDF ले सकते हैं। 2022 में जो कॉमनवेल्थ गेम्स होंगे वो कौन से कंट्री के द्वारा ऑर्गेनाइज किए जाएंगे? तो ये यूनाइटेड किंगडम इंग्लैंड के बर, बर्मिंघम में आयोजित किए जाएंगे। इंटरनेशनल बॉर्डर एग्जाम में बहुत पूछा जा रहा है, डूरंड लाइन जो है ये कहाँ पर स्थित है? अफगानिस्तान और पाकिस्तान के बॉर्डर को डूरंड लाइन के नाम से जाना जाता है। ये टॉपिक भी मोस्ट इंपॉर्टेंट है, दोनों दिन इसमें क्वेश्चन पूछे गए हैं। फिर OECD से रिलेटेड एक क्वेश्चन पूछा गया था, एग्जैक्टली क्वेश्चन नहीं पता है तो इसके बारे में जान लेते हैं कि OECD का फुल फॉर्म होता है organisation for economic cooperation and development. इसका जो है मुख्यालय है ये पेरिस फ्रांस में स्थित है। इसको फाउंडेड स्थापना हुई थी 30 सितंबर 1961 को। इसके सेक्रेटरी जनरल का नाम है जोस एंजल गुरिया, ये इसका जनरल सेक्रेटरी का नाम है। कंपनी है दोस्तों आईबीएम के सीईओ का नाम पूछा गया तो अरविंद कृष्णा इसका राइट आंसर हो जाएगा। आपको बता चुका हूं कि जितनी भी ऐसी इंटरनेशनल कंपनी है जिसमें कोई भारतीय किसी उच्च पद पर है तो वो एग्जाम में जरूर पूछा जाएगा। Founder of Das dynasty, slave dynasty का फाउंडर कौन था? तो कुतुब कुतुब कुतुबुद्दीन ऐबक जो है ये दास डायनेस्टी का फाउंडर माना जाता है। वीपो का फुल फॉर्म क्या है? तो वर्ल्ड इंटेलेक्चुअल प्रॉपर्टी ऑर्गेनाइजेशन, ये डब्ल्यू I P O का फुल फॉर्म है। फिर क्वेश्चन है कि बेरिंग स्ट्रेट जो है ये कौन से दो जगह को जोड़ता है? तो ये अलास्का और रसिया को जोड़ता है। अलास्का पड़ेगा यूएसए में, तो अगर पूछे कौन से दो देशों को जोड़ता है तो अमेरिका और रसिया को जोड़ता है बेरिंग स्ट्रेट। तो यहाँ पर आप देख सकते हो ये रहा बेरिंग स्ट्रेट, इस तरफ है यूएस यूएसए, इधर है रसिया और ये रहा बेरिंग स्ट्रेट। ठीक है, तो इसको याद रखेंगे, अलास्का यूएसए और रशिया को जोड़ता है Bering Strait. Sea. South Africa की इकोनॉमिक कैपिटल कौन सी है? तो देखो इसकी एग्जीक्यूटिव यानी कि इकोनॉमिक कैपिटल है प्रीटोरिया और लेजिस्लेटिव कानूनी कैपिटल है केप टाउन, ये आपसे पूछा गया था। फिर एक कौन से साल में दमन और दीव और दादर और नागर हवेली को मर्ज किया गया था? तो वैसे तो अनाउंसमेंट 2019 में हुई थी, लेकिन ऑफिशियली आधिकारिक तौर पर 26 जनवरी 2020 को दमन और दीव और दादर और नागर हवेली को, ये यूनियन टेरिटरीज हैं, इसको आपस में मर्ज कर दिया गया था।
हैदराबाद किस नदी के किनारे स्थित है? तो हैदराबाद मूसी नदी के किनारे स्थित है, एग्जाम में पूछा गया था। इस वर्ष जो नोबेल प्राइज़ है, नोबेल प्राइज़ पर क्वेश्चन पूछे जा रहे हैं। तो नोबेल प्राइज़ जो है ये मेडिसिन के क्षेत्र में कितने लोगों को दिया गया है? तो तीन लोगों को दिया गया है, Michael Houghton, Charles M Rice, Harvey J Alter, इन तीन लोगों को ये प्राइज़ दिया गया है। ड्रीम इलेवन के सीईओ का नाम क्या है? तो ड्रीम इलेवन जो कि ऑफिशियल स्पॉन्सर रहा था आईपीएल का, उसका नाम है हर्ष जैन। आगे चलते हैं, Rawat Bhata nuclear power plant कहाँ पर स्थित है? राजस्थान में स्थित है। पूरे देश में जितने भी न्यूक्लियर पावर प्लांट है उसकी एक लिस्ट मैं आपको टेलीग्राम पर शेयर कर दूंगा। फिर है newly elected president of US, तो जो बाइडेन इसका राइट आंसर हो जाएगा। और अगर पूछे कि वाइस प्रेसिडेंट किसे बनाया गया है तो कमला हैरिस को बनाया गया है। भारत और चीन के बीच में कौन सी लाइन है? तो देखो इंटरनेशनल बॉर्डर पर एक और क्वेश्चन पूछा गया है, तो मैक मोहन जो है ये भारत और चाइना के बीच में एक लाइन है। पूछा गया है कि नोबेल प्राइज कुल कितने क्षेत्रों में दिया जाता है? कुल मिलाकर पांच कैटेगरीज में दिया जाता है नोबेल प्राइज। फिर है कि एक सार्क देशों के मेंबर पर एक क्वेश्चन पूछा गया था, तो सार्क देशों में इसका फुल फॉर्म समझ लो, South Asian Association for Regional Cooperation इसका पूरा नाम हो जाएगा। महाबलेश्वर हिल स्टेशन कहाँ पर स्थित है? तो महाराष्ट्र में स्थित है महाबलेश्वर हिल स्टेशन। देखो सार्क देशों में कुल आठ मेंबर होते हैं, याद रख लेना। कौन कौन सा है? अफगानिस्तान, बांग्लादेश, भूटान, इंडिया, मालदीव, नेपाल, पाकिस्तान, श्रीलंका। और इसका हेडक्वार्टर जो है काठमांडू नेपाल में है। तो सार्क देशों में अगर किसी दूसरे देश का नाम हो इसके अलावा तो वो राइट आंसर कर देना, क्योंकि ये सभी तो सार्क के मेंबर हैं। एक लोसर महोत्सव है, आपको बहुत अच्छे से पढ़ाया था। लोसर महोत्सव कहाँ मनाया जाता है? तो इसको लद्दाख में मनाया जाता है। एसआई यूनिट ऑफ फोर्स, तो फोर्स की एसआई यूनिट क्या हो जाएगा? न्यूटन। हिंदी दिवस कब मनाया जाता है? तो वर्ल्ड हिंदी दिवस मनाया जाता है दस जनवरी को। नासा को कब फॉर्म किया गया था? तो नासा को फॉर्म किया गया था एक अक्टूबर उन्नीस सौ अट्ठावन को यूनाइटेड स्टेट ऑफ अमेरिका में। ठीक है, ये पूछा गया था। Which state has highest literacy rate, तो ये दो हज़ार ग्यारह का जो पॉपुलेशन का जो डेटा है उसके अनुसार केरला का सबसे ज़्यादा लिटरेसी रेट रहा है दो हज़ार ग्यारह के डेटा के अनुसार।
पहला भारत रत्न पुरस्कार किसे दिया गया था? तो ये दिया गया था श्री राजगोपालचारी को। तो श्री सी राजगोपालचारी इसका राइट आंसर हो जाएगा। इबोला क्या है? तो ये एक तरीके का वायरस है, एग्जाम में पूछा गया था। जॉय स्टिक क्या होता है? तो कंप्यूटर में ये जो जॉयस्टिक होता है ये एक तरीके का इनपुट डिवाइस होता है, एग्जाम में पूछा गया था। कांग्रेस का जो पहला सेशन है इंडियन नेशनल कांग्रेस का, वो कब कंडक्ट किया गया था? तो इसको बॉम्बे में 28 से 31 दिसंबर को अठारह सौ पचासी में कंडक्ट किया गया था कांग्रेस का पहला अधिवेशन, इसको आप लोग याद रखेंगे। फेसबुक के फाउंडर का नाम पूछा गया है तो मार्क जुकरबर्ग जो है फेसबुक के फाउंडर का नाम है। बलवंत राय मेहता कमेटी किस चीज़ से संबंधित है? तो पंचायती राज व्यवस्था से बलवंत राय मेहता कमेटी संबंधित है। तो दोस्तों ये तो थे आज के जो पूछे गए सभी क्वेश्चंस। साथ ही साथ में दोस्तों करंट अफेयर्स के सारे क्वेश्चंस हमारी PDF से पूछे जा रहे हैं, जिसका लिंक इस वीडियो के डिस्क्रिप्शन बॉक्स में आपको दे रहा हूं। तो जितने भी लोग इसको लेना चाहते हैं हमारे चैनल से आप उसे परचेज़ कर सकते हैं।